मेरा नाम नियती शाह है और Short Formats Digital Productions Private Limited की मैं CEO हूँ और ये मामला extortion का है करीबन एक साल पहले एक absolutely stranger आदमी ने मुझे फोन किया था और उसने मुझे कहा कि उसकी मेरी company की काफी sensitive details उसके पास है और मेरी company में problems आ सकते है तो मुझे उसको मिलना चाहिए मैंने उसकी बात को बिल्कुल seriously नहीं लिया क्योंकि मैंने सोचा कि हमारी company जो है वो इंडिया की top companies के साथ काम करती है और हमारी पूरी जो transaction है वो wipe में होती है मेरी company को क्या problem आ सकती है और दूसरी बात कि मेरी company में से data कोई क्यों leak करेगा कैसे leak करेगा तो मैंने इस इंसान को बिल्कुल seriously नहीं लिया यह मुझे continuously whatsapp करते गया फोन करते गया और मुझे बोलते किया कि तुम्हारी company में problem आने वाली है और actually 2-3 महिने के बाद मेरी company में raid हुई तब जाके मैंने इस आदमी को seriously लेना चालू किया तब ही मुझे लगा कि हाँ यह जो बोलता है यह करता है तो मैं इसे मिली इसे मिली तो फिर मुझे पता चला कि इसको मेरी company की बहुत सारी information पता थी इसको पता था कि मेरे bank accounts किदर है इसे यह भी information पता रहती थी कि जब ही हमारी company में जब मेरे bank account में पैसा आता था हमारे partners से या मैं credit card अपना use करती थी इसे हर information पता थी जिसकी वज़े से मैं और ज्यादा pressure में आ गई बहुत tension में आ गई कि यह आदमी कौन है कैसा है इसका network क्या है कि इसे इतनी information कैसे पता रहती है क्योंकि यह मुझे time to time update करता जाता था मैं और pressure में आ गई फिर इसने मुझसे 10 lakh rupees की demand की तो यह 10 lakh rupees मैंने उसको दिये धीरे धीरे इसकी greed बढ़ती गई और यह finally आके 8 crores पे रुका इसने हम से 8 crore rupees की demand की मुझे लगा के थोड़े time में यह समझ जाएगा चले जाएगा लेकिन यह कहीं पे आके भी नहीं रुका फिर finally मैंने तंग आके मैं crime branch गई उदर additional commissioner crime branch से मैंने complain करी उन्होंने फिर मेरा जो case था वो unit number 11 crime branch में दिया जहां पे senior officer चीमाजी आडव और जो हमारे case के आयो है मनोर हारपुडे यह दोनों ने मुझे होसला दिया confidence दिया that I don't need to worry they will protect my company's interest my company's data इन लोग ने बहुत tactfully पूरा track plan किया रविंदर खेरा के लिए और बहुत ही smartly रविंदर खेरा को arrest किया और अभी Mr. Khera behind bars है हमारे लिए सबसे जो shocking बात थी जबी Mr. Khera को arrest किया और उसको interrogate किया के हमारे ही company के ex employees जो मेरी ex partner थी रचना पूरी उसके husband जो मेरी company में काम करते थे मेरे ex employee थे वो और दूसरा जो हमारे ex employee है Irfan Patel जो हमारी accounts team में था ये दोनों ने हमारी company का data steal किया और हमारी company का data leak किया था हाँ क्योंकि जबी इन लोगों को arrest किया गया और जबी पूरा interrogate किया investigation किया तो इन से हमारी company का बहुत सारा data निकला इसमें तीन जन arrest हुए है अभी तक Mr. Ravindra Khera जो extortionist है जो मुझे परेशान करते थे Sushil Puri जो मेरी ex partner रचनापूरी के husband है और मेरे ex employee थे और Irfan Patel जो भी मेरे ex employee थे मेरी accounts team में काम करते थे ये तीनों arrest हुए है जब ही Ravindra Khera जी का गड़ सर्च किया तभी more than 20 companies का data निकला है देखिए जैसे मैंने starting में ही कहा कि मेरे लिए तो ये completely stranger थे लेकिन जब ही पुलिस ने काफी interrogation की तब interrogation में से मालूम पड़ा है कि Mr. Ravindra Khera कुछ 25 साल से ये काम करते थे हुआ हुआ है